अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, मैं हूँ मिसेस हिबतुर रऊफ़। आज हम पढ़ेंगे Paper-D chapter number 1 electronics और इसमें टॉपिक पढ़ेंगे ट्रांजिस्टर, जिसके में हम इंट्रोडक्शन से लेके advantages and disadvantages of transistor को देखेंगे। सबसे पहले इसका इंट्रोडक्शन देखते हैं। ट्रांजिस्टर हमारे पास जो है ये, अ, थ्री टर्मिनल सेमीकंडक्टर डिवाइस है, यानी ये भी एक सेमीकंडक्टर डिवाइस है लेकिन इसके तीन टर्मिनल्स होते हैं। और ये क्या करता है, ट्रांजिस्टर रेगुलेट्स करता है करंट को, वोल्टेज फ्लो को, ठीक है, यानी इसको रेगुलेट करेगा और एक्ट करेगा एज ए स्विच और गेट फॉर सिग्नल्स। ट्रांजिस्टर को is a three terminal solid state device which is formed by connecting two diodes back to back. हम दो सेमीकंडक्टर डायोड्स लेंगे यानी पी एन जंक्शंस, उन दोनों डायोड्स को अगर हम बैक टू बैक अगर जोड़ेंगे तो हमारे पास वो सेमीकंडक्टर डायोड बन जाएगा। Three terminals are drawn out of the three semiconductor materials present in it. This type of connection offers two types of transistor. अगर हम बैक टू बैक अगर सेमीकंडक्टर्स को जोड़ेंगे, अगर पॉजिटिव को पॉजिटिव से जोड़ेंगे, एक सेमीकंडक्टर के पॉजिटिव को दूसरे सेमीकंडक्टर के पॉजिटिव से जोड़ेंगे तो दरमियान में पॉजिटिव होगा, उसके लेफ़्ट और राइट पे नेगेटिव होंगे। अगर हम नेगेटिव एक सेमीकंडक्टर के नेगेटिव टर्मिनल को दूसरे सेमीकंडक्टर डायोड के नेगेटिव टर्मिनल से हम कनेक्ट करेंगे, यानी सेमीकंडक्टर से मुराद यहाँ सेमीकंडक्टर डायोड है, सेमीकंडक्टर डायोड के नेगेटिव टर्मिनल को नेगेटिव टर्मिनल से हम कनेक्ट करेंगे दूसरे डायोड के, तो दरमियान में नेगेटिव, अ, होगा, साइडों पे पॉजिटिव होगा। ये चीज़ आगे एक डायग्राम में भी इसको दिखाया हुआ है। ये देखिए, ये आपके पास दो डायोड्स हैं, इन दोनों डायोड्स में आप देखिए आपके पास पी पॉजिटिव पॉजिटिव को आपस में जोड़ा हुआ है और इसकी साइड जो ये ऊपर वाली साइड है, ये वाली जहाँ सी लिखा हुआ है ये आपके पास नेगेटिव है और जहाँ ई लिखा हुआ है ये भी नेगेटिव है, ठीक है। इसी तरह अगर हम इसकी दूसरी देखें डायग्राम तो उसमें आप ये देख रहे हैं कि इसमें हमने नेगेटिव नेगेटिव को कनेक्ट किया है और इसके साइड्स पे पॉजिटिव है, ठीक है। तो अगर हम इन दोनों सिस्टमेटिक डायग्राम्स को अगर हम देखें तो हमें ये समझ आ रही है कि इसकी दो टाइप्स हैं, एक है एन पी एन ट्रांजिस्टर और एक है पी एन पी ट्रांजिस्टर, ठीक है। Transistor is consist of two worlds, यानी ट्रांजिस्टर वर्ड ट्रांजिस्टर को अगर हम स्प्लिट करें तो ये ट्रांसफ़र और रजिस्टर की फॉर्म में आएगा। ट्रांसफ़र का मतलब ये है कि ये वोल्टेज और पावर को ट्रांसफ़र करेगा, रजिस्टर का मतलब ये है कि ये ट्रांसफ़र करेगा रेजिस्टेंस को। मींस कि ट्रांजिस्टर एक ऐसा सेमीकंडक्टर डिवाइस है जो at the same time forward biasing भी होगी उसमें और उसी टाइम पे उसमें रिवर्स बाइसिंग भी होगी, ठीक है। सो इसी वजह से इसको हम ट्रांजिस्टर भी कहेंगे, यानी ट्रांसफ़र और रजिस्टर को स्प्लिट करके हमने यही बात एक्सप्लेन की है। ट्रांजिस्टर की ये चार टाइप्स हैं जो आपके सामने हैं। इनमें से जो पहली टाइप है बाईपोलर जंक्शन ट्रांजिस्टर, ये हम पढ़ेंगे। बाकी U J T, F E T, M O S, ये सिर्फ आपको वैसे बताई हैं, ये आपके सिलेबस में नहीं है। ट्रांजिस्टर के तीन रीजन्स होते हैं, एक एमिटर, सबसे पहले एमिटर है, फिर बेस, फिर कलेक्टर। ये आपको पी एन पी ट्रांजिस्टर दिखाया हुआ है। इसमें जो एमिटर है वो हैवीली डॉप्ड है, यानी एमिटर की करेक्टरिस्टिक हम बताने लगे हैं कि हैवीली डॉप्ड है। बेस जो है वो लाइटली डॉप्ड है, कलेक्टर जो है वो मॉडरेटली डॉप्ड है। ठीक है, अब आपको यहाँ समझ आ रहा होगा कि हमने दो पी टाइप के दरमियान, दो पी टाइप्स के दरमियान में एक एन टाइप को कैसे इंसर्ट किया। जो एन टाइप है वो बिल्कुल छोटी सी बारीक सी, अम, एक थिन लेयर है जिसको हमने, अ, दो पी टाइप्स के दरमियान में इंसर्ट किया है। और ये जो क्रिस्टल ली है ये जर्मेनियम की है जो यहाँ शो की गई है। हम जर्मेनियम भी ले सकते हैं, सिलिकॉन भी ले सकते हैं, क्योंकि जर्मेनियम और सिलिकॉन हमारे पास सेमीकंडक्टर्स हैं। एमिटर क्या होता है? Emitter is, it is of moderate size, यानी इसका साइज मॉडरेट होता है, एंड इट्स हैवीली डॉप्ड, लेकिन ये इसमें डॉपिंग हैवी होती है। Its main function is to supply majority charge carriers. Collector जो है it is large in size and it is moderately doped. Its main function is to collect majority charge carriers. अब मेजॉरिटी चार्ज कैरियर से क्या मुराद है ये हम आगे देखते हैं। Base, it is middle section of the transistor, यानी सेंटर में बेस होगा, and very lightly doped, thin in size, यानी इसमें डोपिंग भी बहुत कम होती है और इसका साइज भी बहुत छोटा होता है। Its main function is to reduce the recombination of charge carriers within base. अब ये जो पीछे हमने करेक्टरिस्टिक्स पढ़ी हैं, अगर हम इसको डायग्राम को सामने रख के उसको रिकॉल करें, ये देखिए आपके पास ये एमिटर है, दरमियान में बेस है और कलेक्टर, ये एन पी एन ट्रांजिस्टर दिखाया हुआ है। आप गौर से देखें कि जो आपके पास एमिटर है और कलेक्टर है, कलेक्टर का साइज़ बड़ा है, एमिटर का साइज़ छोटा है और बेस सबसे छोटा है। ठीक है, बेस जो है वो साइज़ में छोटा भी होगा, उसमें डोपिंग भी कम होगी, लेकिन एमिटर कलेक्टर की निस्बत साइज़ में छोटा होगा, लेकिन इसमें डोपिंग हैवी होगी, कलेक्टर में मॉडरेट डोपिंग होगी। ठीक है, ये एन पी एन ट्रांजिस्टर था। इसको अगर हम सिंबॉलिक के लिए शो करना चाहें एन पी एन ट्रांजिस्टर को, तो ये जो आपके पास ये वाली डायग्राम है इसमें इसको शो किया हुआ है। इसमें देखें आपके पास जो करंट की डायरेक्शन है वो आप देख रहे हैं बेस से एमिटर की तरफ, जो एरो का साइन है ये बेस से एमिटर की तरफ है। क्यों है बेस से एमिटर की तरफ? क्योंकि बेस पॉजिटिव है, एमिटर जो है आपके पास नेगेटिव है, और करंट की डायरेक्शन हमेशा बेस से एमिटर की तरफ होती है। ठीक है, ये था एन पी एन ट्रांजिस्टर।
अब आपके पास नेक्स्ट है P N P transistor. P N P transistor में भी आप ये देखें, एमीटर का साइज़ कलेक्टर की निस्बत थोड़ा सा छोटा है। डोपिंग उसी तरह से होगी जैसे पीछे बताया कि एमीटर में ज़्यादा होगी, कलेक्टर में कम होगी, और एन टाइप जो है वो स्मॉल एन जो दरमियान में है वो बेस के तौर पे एक्ट कर रहा है और वो साइज़ में छोटा होगा। इसकी सिंबॉलिकल डायग्राम ये देखें कि इसमें करंट की डायरेक्शन एमीटर से बेस है, जबकि ऊपर वाली में आपने देखा बेस से एमीटर थी। अब इसमें जो बेस है वो नेगेटिव है, ये देख रहे हैं आप, ये बेस नेगेटिव है, ठीक है, और एमीटर पॉजिटिव है, तो डायरेक्शन करंट की इसमें उसके रिवर्स होगी, यानी एमीटर से बेस की तरफ, पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ, ठीक है। नेक्स्ट है बाइसिंग ऑफ ट्रांजिस्टर। बाइसिंग कहते हैं जब आप डिवाइस को, किसी भी चीज़ की बाइसिंग, किसी भी डिवाइस की, कि जब आप उसको इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड करते हैं, यानी बैटरी से कनेक्ट करते हैं, तो उसमें करंट फ्लो करता है और फिर उसके बाद उसका जो बिहेवियर होता है करंट पास करने के बाद, उस बिहेवियर को हम बाइसिंग कहते हैं। तो बाइसिंग ऑफ ट्रांजिस्टर क्या होगा? ट्रांजिस्टर की बाइसिंग हम दोनों तरह से देखेंगे, यानी एन पी एन ट्रांजिस्टर को, को कनेक्ट करके भी और पी एन पी ट्रांजिस्टर को कनेक्ट करके भी। As we know that a transistor is a combination of two diodes, we have two junctions here. As one junction is between the emitter and base. अगर आप पीछे वाली डायग्राम को देखें, जंक्शन जोड़ को कहते हैं, एक एमिटर और बेस के दरमियान में लाइन है, एक बेस और कलेक्टर के दरमियान लाइन है। तो ये बात करें इसमें दो जंक्शन है, इसीलिए इसको बाईपोलर जंक्शन कहते हैं, ट्रांजिस्टर कहते हैं, ठीक है। अब वो करें एक एमिटर और बेस में है और एक बेस और कलेक्टर में है। As one junction is between the emitter and base and that is called emitter base junction, and the likewise the other is collector base junction. Biasing is controlling the operation of the circuit by providing power supply. ये इसकी डेफिनेशन भी है। The function of both the P N junction is controlled by providing bias to the circuit through some DC supply, यानी हम इसको डायरेक्ट करंट को ही देंगे। By applying the power the emitter base junction is always forward bias. अब यहाँ पे ये जो लाइन अभी मैंने रीड की है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जब भी आपने ट्रांजिस्टर को कनेक्ट करना है, चाहे वो एन पी एन हो चाहे वो पी एन पी हो, आपने देखा एन पी एन में उसके left right and negative terminals होंगे और पी एन पी में उसके लेफ़्ट राइट पॉजिटिव टर्मिनल्स होंगे। जब भी आपने उसको कनेक्ट करना है तो ये कंडीशन होगी, शर्त होगी कि आपने उसको एमिटर बेस जंक्शन को ऐसे कनेक्ट करना है कि वो फॉरवर्ड बायस हो, ठीक है। अब ये डिपेंड करता है आप कौन सा ट्रांजिस्टर यूज़ कर रहे हैं।
क्यों करना है ऐसे? As the emitter resistance is very small, ठीक है। The collector base junction is reverse biased, और कलेक्टर बेस जंक्शन को हमेशा हम रिवर्स बायसिंग में रखेंगे। Its resistance is a bit higher, वो कंपैरेटिवली ज़्यादा होती है। Small forward bias is sufficient at the emitter junction, whereas a high reverse bias, ठीक है, and has to be applied at the collector junction. The direction of current indicated, also called as the conventional current, जो मैं पीछे आपको बता चुकी हूँ कि जो करंट की डायरेक्शन है हमेशा पॉजिटिव से नेगेटिव होगी, इसलिए उसको कन्वेंशनल करंट भी कहते हैं। Is the movement of hole current, hole mean positive charges, which is opposite to the electronic current या इलेक्ट्रॉन करंट। अब ये आपको बाइसिंग दिखाई हुई है, ये जो भी मैंने ऊपर पैराग्राफ यहाँ पढ़ा था कि फॉरवर्ड और रिवर्स बाइस कैसे करना है, ये पी एन पी बी और एन पी एन ट्रांजिस्टर दोनों दिखाए हुए हैं। अगर आप पहले इसमें सबसे पहले पी एन पी को देखें, इसका जो पी है वो नीचे बैटरी के पॉजिटिव से कनेक्टेड है और बेस ये दरमियान में बेस है, ये चूँकि एन है ये बैटरी के नेगेटिव से कनेक्टेड है, ठीक है, यहाँ पे। और इसी के साथ दूसरी साइड पे कलेक्टर को देखें, कलेक्टर पे पी है और पी इधर आके नेगेटिव के साथ कनेक्टेड है और बेस यहाँ पे पॉजिटिव के साथ कनेक्टेड है। अब इसमें देखें जो एमिटर बेस जंक्शन है उसको हमने फॉरवर्ड बायस कर दिया और कलेक्टर बेस जंक्शन को हमने रिवर्स बायस कर दिया, यानी बायसिंग में हम इसके जंक्शन को फॉरवर्ड और रिवर्स बैटरीज के थ्रू करते हैं, ये बैटरीज के कनेक्शन से इसको हम फॉरवर्ड और रिवर्स बायसिंग करते हैं। सेम इसी तरह अगर हम एन पी एन ट्रांजिस्टर लेंगे, ठीक है, तो उसमें एन को हम नेगेटिव टर्मिनल ऑफ बैटरी से कनेक्ट करेंगे, ठीक है, तो पी को हम पॉजिटिव से करेंगे तो ये फॉरवर्ड बायस जंक्शन बन जाएगा और ये कलेक्टर बेस जंक्शन जो है ये वैसे ही जैसे पहले आपके सामने नज़र भी आ रहा है, बताया भी है कि वो ऑपोजिटली कनेक्टेड होगा तो ये रिवर्स बायस जंक्शन हो जाएगा, ठीक है। The N type material is provided negative supply. ये जो अभी बताया कि कैसे कैसे कनेक्ट किया, ये उसी को उन्होंने एक्सप्लेन कर दिया कि फॉरवर्ड बायस हम कैसे करेंगे और रिवर्स बायस कैसे करेंगे, ठीक है। ये भी एक डायग्राम है, इसमें ऊपर क्रिस्टल की फॉर्म में आपको पीएनपी और एनपीएन दिखाया हुआ है कनेक्ट करके, और इसमें आपको सिंबॉलिकली ट्रांजिस्टर को कनेक्ट करके दिखाया हुआ है। दरमियान वाला टर्मिनल उसका बेस है, एक लेफ्ट साइड पे एमिटर है, राइट साइड पे कलेक्टर है, दोनों की बाइसिंग दिखाई हुई है। ट्रांजिस्टर का operation, working of NPN transistor. As this electron flow toward P type base, they try to recombine with holes. As base is lightly doped, only few electrons recombine with holes within the base.
इलेक्ट्रॉन जो हैं, अगर हम एन पी एन ट्रांजिस्टर को लें, अगर हम एन पी एन ट्रांजिस्टर को लें तो एन पी एन ट्रांजिस्टर में इलेक्ट्रॉन्स जो हैं वो फ्लो करेंगे एमिटर से बेस की तरफ, और बेस चूँकि साइज़ में भी छोटा है और उसमें होल्स जो पी टाइप है ना, पी टाइप होगा तो होल्स होंगे और होल्स की तादाद भी कम है जो कि वैसे डायग्राम में दिखाई भी हुई है, ठीक है। और यहाँ पे जो एमिटर से इलेक्ट्रॉन्स जाएंगे उन जो चंद होल्स होंगे उनमें से भी कुछ होल्स के साथ वो रिकम्बाइन करेंगे। जब रिकम्बाइन करेंगे तो उसमें करंट फ्लो होगा। बाकी के कहाँ जाएंगे इलेक्ट्रॉन्स जो एमिटर के हैं वो कलेक्टर की तरफ जाएंगे, ठीक है। These recombined electron constitute small base current. यहाँ पे एक स्मॉल अमाउंट जो है बेस करंट की हमारे पास आएगी। The remainder electrons crosses base, base को क्रॉस करेंगे और कलेक्टर के साथ कॉन्स्टिट्यूट कलेक्टर करंट, यानी कलेक्टर करंट में जा, कलेक्टर में जाके कलेक्टर करंट को प्रोड्यूस करेंगे। तो टोटल करंट किसके इक्वल होगा, आई ई, क्योंकि मीटर से स्टार्ट हुआ था, I E is equal to I B यानी बेस का करंट प्लस आई सी, ठीक है। कंडीशंस ऑफ ट्रांजिस्टर, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। Active region, transistor operates as an amplifier. जब ट्रांजिस्टर एम्पलीफायर के तौर पे ऑपरेट करेगा, आगे हम पढ़ेंगे ये क्या होता है, तो उसमें जो एक्टिव रीजन होगा वो ट्रांजिस्टर उसमें ऑपरेट करेगा एम्पलीफायर में, यानी बिहेव करेगा लाइक एन एम्पलीफायर। और उसमें जो आई सी यानी कलेक्टर करंट है वो किसकी इक्वल होगा, beta multiply by I B. Beta क्या है, करंट गेन है, और आई बी क्या है, करंट गेन, यानी दोनों की रेशियो बीटा होगा। अगर इसी इक्वेशन में से हम बीटा की वैल्यू निकालें तो आई सी और बीटा के साथ जो आई बी मल्टीप्लाई हो रहा है वो आई सी से डिवाइड होगा तो बीटा की वैल्यू आ जाएगी। दूसरा इसका रीजन होता है saturation. Transistor is fully on और operating as a switch. Switch का मतलब होता है ऑन एंड ऑफ। तो आई सी जो है वो किसके इक्वल होगा, आई के। आई क्या है, टोटल करंट, यानी जो बैटरी का है, फुली ऑन होगा, बैटरी का जितना भी करंट है वो आई सी के तौर पे बिहेव करेगा। Cut off region, transistor is fully off, मुकम्मल तौर पे ऑफ होगा और ऑपरेट करेगा एज ए स्विच। सो मैंने जैसे पहले कहा जहाँ वर्ड स्विच आएगा इसका मतलब ऑन या ऑफ, और यहाँ पे स्विच को हम फुली ऑफ में लेंगे और यहाँ पे आई सी की वैल्यू किसकी इक्वल होगी, ज़ीरो की इक्वल होगी, ठीक है। अच्छा, नेक्स्ट आपके पास है कन्फिग्रेशन ऑफ ट्रांजिस्टर। कन्फिग्रेशन से मुराद है कि ट्रांजिस्टर, जैसे आपने देखा ट्रांजिस्टर के तीन पार्ट्स हैं, रीजन्स हैं, यानी एमिटर, बेस, कलेक्टर। तो इसमें हम ये देखेंगे, कन्फिग्रेशन से मुराद ये लेंगे कि हम ट्रांजिस्टर को तीन तरीके से कनेक्ट कर सकते हैं सर्किट में, ठीक है। वो एक में कैसे करेंगे कि सबसे पहले इसकी कन्फिग्रेशन होगी अगर हम एमीटर को कॉमन कर दें, दूसरी कन्फिग्रेशन होगी जब हम बेस को कॉमन कर दें, तीसरी कन्फिग्रेशन होगी जब हम कलेक्टर को कॉमन कर दें, ठीक है। अब इन तीनों कन्फिग्रेशंस की हम वन बाय वन आगे थोड़ी थोड़ी एक्सप्लेनेशन पढ़ेंगे। ये भी इम्पोर्टेंट है, आपको शॉर्ट क्वेश्चन के तौर पे भी पूछी जा सकती है, लॉन्ग क्वेश्चन भी आ सकता है, और आगे इसकी कन्फिग्रेशंस को हमने डिटेल्ड में भी पढ़ना है, लेकिन फ़िलहाल हम इसके जनरल इसका व्यू लेंगे। यहाँ तक आप इसको देखें, बाकी मैं आपको नेक्स्ट रिकॉर्ड करके भेजती हूँ। Thank you.